नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल dogs T.R.N में। अदरवाइज़ आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन टैप कर दें ताकि आपका मेरी वीडियो का आपके पास में फ्री में नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक होने वाला है वो है पिटबुल dogs kitne prakar ke hote hai, इसके बारे में जानेंगे हम। तो आइए फ्रेंड्स, मैं आपको फुल डिटेल में इस पिटबुल के बारे में बताऊंगा। अदरवाइज़ आप पिटबुल dog लवर हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, प्लीज़ आप इसको लास्ट तक देखिए। तो आइए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, देखने में बहुत सारे पिटबुल होते हैं जो कि टेरियर में आ जाते हैं। इन सभी पिटबुल को टेरियर ही बोलते हैं और काफ़ी टाइप काफ़ी टाइप के होते हैं जो पिटबुल होते हैं। तो कभी-कभी आपने देखा होगा किसी का पंच फेस होता है, किसी का लंबा फेस होता है, किसी का चौड़ा फेस होता है, किसी का बहुत बड़ा फेस होता है, किसी का बहुत छोटा फेस हो जाता है। कोई बॉडी बिल्डर होता है, मस्कुलर बॉडी दिखती है, कोई फैट वाला होता है, कोई विदाउट फैट वाला होता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो आपने देखा होगा, आपने कभी-कभी आपको अमेरिकन बुल्ली जो एम शॉर्ट फॉर्म में उसको एम बुल्स बोलते हैं, तो आपको कभी-कभी जिनको नॉलेज नहीं है, जो नहीं जानते हैं एम बुल्स के बारे में, काफ़ी फ्रेंड्स यहाँ पर हैं जिन जिनको पता होगा एम बुल्स और अमेरिकन बुल्ली के बारे में। तो काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है, काफ़ी दोस्तों को ऐसा लगता है कि ये भी पिटबुल में ही आ जाता है और जो पिटबुल होता है वो भी पिटबुल में आ जाता है। तो काफ़ी एक एम स्टाफ टेरियर भी होता है, एम एक एम स्टाफ फोर सायर टेरियर भी होता है, एक स्टाफ फोर सायर बुल टेरियर भी होता है और एक होता है American M staff four sire terrier. तो ये सारे मतलब कोई कहता है अमेरिकन पिटबुल है, कोई कहता है मतलब ऑस्ट्रेलियन पिटबुल है। तो सारे पिटबुल होते हैं। तो इनमें डिफरेंट होता है केवल नाम का, और नाम के हिसाब से ही इनकी लैंग्वेज और बॉडी चेंज हो जाती है फ्रेंड्स। तो अभी जो मतलब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो ये सारे पिटबुल ही हैं। तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ अमेरिकन बुल्ली के बारे में। अमेरिकन बुल्ली जो होता है उसकी तीन कैटेगरी में आता है। वो एक पॉकेट साइज़ है अमेरिकन बुल्ली, और दूसरा होता है लार्ज साइज़ अमेरिकन बुल्ली, और एक होता है मीडियम साइज़ अमेरिकन बुल्ली। तो आपको ये भी एक पिटबुल की कैटेगरी में आ जाता है ये dog. और ज़्यादातर जैसे देखा जाए तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है, पिटबुल से काफ़ी अलग है, ताकि आपको मैं बता सकूं कि ये थोड़ा सा पिटबुल से डिफरेंट है। पिटबुल की कैटेगरी में आते हैं एम स्टाफ टेरियर, और एक आता है स्टाफ फोर सायर बुल टेरियर, और एक होता है एम स्टाफ फोर सायर टेरियर, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो ये चार तरह के हमें पिटबुल होते हैं। अदरवाइज़ आप फैमिली के लिए लेना चाहते हैं तो एम स्टाफ टेरियर ले सकते हैं, जो कि नॉर्मल होता है, जिसकी बॉडी मस्कुलर बॉडी नहीं होती है, नॉर्मल होता है, मतलब ना उसकी मस्कुलर बॉडी होती है, उसके बॉडी पर फै, फैट होता है। और जो रियल पिटबुल होता है तो जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो जो रियल पिटबुल होगा तो उसकी बॉडी लैंग्वेज थोड़ी सी मस्कुलर होगी, उसके बॉडी पर फैट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप घर के लिए पालना चाहते हैं तो आपके साथ में कोई धोखाधड़ी ना हो। अगर आप पिटबुल लवर हैं और आप पिटबुल पालना चाहते हैं और अगर फैमिली के लिए पालना चाहते हैं तो मैं आपको सजेशन यही देना चाहूँगा कि आप एम स्टाफ टेरियर पालें, जो कि देखने में, एक्टिविटीज़ में सारा कुछ पिटबुल जैसा ही होता है, लेकिन उसके अंदर एक आदत, एक हैबिट नहीं होती है, जो होती है बाइटिंग की, बार्किंग की और अटैकिंग की। तो वो अटैक नहीं करता है, घर वालों को बार्किंग नहीं करता है, काफ़ी नॉर्मल बिहेवियर होता है उसका, जो हैबिट होती है नॉर्मल फैमिली मेम्बर की तरह रहती है। और अदरवाइज़ आप वाकई में फार्म हाउस के लिए रियल पिटबुल पालना चाहते हैं तो रियल पिटबुल का बॉडी पर फैट नहीं होता है। धीरे धीरे जो जब उसकी एज बढ़ेगी तो एज बढ़ने के टाइम पे उसका फैट ख़त्म होने लग जाएगा और उसकी मस्कुलरिटी आने लग जाएगी। अदरवाइज़ आप उसका जिम कराना चाहते हैं तो आप ट्रेडमिल घर में ला सकते हैं, उसके रनिंग करा सकते हैं, सीढ़ी पे ऊपर नीचे चढ़ा सकते हैं। तो उसकी जैसे जैसे आप एक्सरसाइज कराएंगे और उसको डॉग फूड देंगे तो उसकी मस्कुलर बॉडी बिल्डिंग टाइप का आपका पिटबुल हो जाएगा। और अदरवाइज़ आप देखने में पिटबुल लगे तो आप एम्बुल्स अमेरिकन बुल्ली भी पाल सकते हैं, पॉकेट साइज़ का अमेरिकन बुल्ली और लार्ज का और मीडियम का, तीन तरह की इसमें कैटेगरियाँ होती हैं। और तीसरा मैंने आपको बता ही दिया है, चार तरह के ये अमेरिकन पिटबुल होते हैं। और अदरवाइज़ आप स्टाफोर्डशायर बुल टेरियर पालना चाहते हैं तो वो भी आप मतलब ले सकते हैं, आप ख़रीद सकते हैं। तो मैं तो आपको सजेशन यही दूंगा कि आप पिटबुल ना पालें। इसमें चार तरीके के होते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को डाउट हो जाता है कि पिटबुल कौन सा रियल होता है, कौन सा नहीं है, उसके पास में कैसा, आपके दोस्त के पास में मतलब उसकी कैटेगरी अलग है, उसका हेड फेस अलग है। तो इसमें थोड़ा सा हेड फेस से और बॉडी लैंग्वेज से आप कंफर्म कर सकते हैं, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सारी स्क्रीन पर मैंने बताया है आपको। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।